Hi friends, welcome back to Education India. तो आज हम बात करेंगे मौसम विभाग के बारे में। आप सभी को बताएंगे कि आने वाले 4 दिनों तक देश में मौसम कैसा रहेगा, कहां पर कितनी बारिश होगी और कहां पर भयंकर तूफान आएगा। और साथ में आपको ये भी बताया जाएगा कि किन किन इलाकों में भयंकर तूफान और भयंकर बारिश को लेकर हाई अलर्ट भी जारी हुआ है और कहा गया है कि देश में कुदरत का प्रचंड कहर होने वाला है। तो अभी आपको पूरी की पूरी मौसम विभाग की जानकारी दी जाएगी और साथ में मौसम विभाग का पूरा अनुमान दिया जाएगा। इसलिए आप ये वीडियो भी पूरा का पूरा ध्यानपूर्वक लास्ट तक देखते रहे ताकि आपको एक एक जानकारी बिल्कुल सही और सटीक तरीके से प्राप्त हो जाए और आप इस भयंकर तूफान, जानलेवा तूफान से अपनी जान भी बचा पाए। लेकिन उससे पहले हम आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहते हैं कि यदि आप कोई भी जानकारी मौसम की सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए आपको वीडियो के नीचे आपको एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, आपको उसको दबाना है। और जैसे आप उस सब्सक्राइब बटन को दबाएंगे तो पास ही में आएगा एक घंटी का निशान, उसको भी आपको जरूर दबाना है ताकि आपको मौसम की हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिल जाए और आप वो जानकारी प्राप्त करने के बाद में भयंकर तूफान और भयंकर बारिश से सबसे पहले सावधान भी हो जाए और पूरी तरह सतर्क होकर उससे जान भी बचा पाए। और साथ ही में आप इस वीडियो को अपना सपोर्ट भी दीजिए, जिसके लिए आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना होगा। लाइक करने से आपका जो सपोर्ट होगा वह वीडियो को मिलेगा और शेयर करने से ये जो वीडियो है वह आपके भाई बहन मित्र भी प्राप्त कर लेंगे और वह भी इस भयंकर तूफान और भयंकर बारिश से सावधान हो पाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी अवश्य कीजिएगा। तो अब हम बात कर लेते हैं मौसम की जानकारी के बारे में और आपको बता देते हैं कि किन किन इलाकों में हाई अलर्ट जारी हो चुका है। तो मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है कि भयंकर तूफान की चपेट में आधे से अधिकतर भारत रह सकता है और इससे दहशत में पूरी तरह से भारत भी रह सकता है। भारत में 2 जुलाई से 5 जुलाई तक लगातार ये तूफान और भयंकर बारिश होने वाली है, जिससे देश के कई बड़े बड़े हिस्से तबाह भी हो सकते हैं। अब देख लेते हैं किन किन हिस्सों में भारी तबाही मचने वाली है और भयंकर तबाही से वहां पर पूरी तरह से जनजीवन भी प्रभावित होने वाला है। तो देख लेते हैं पूरी की पूरी मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार मौसम विभाग की जानकारी। तो मौसम विभाग की तरफ से देश में जारी हो चुका है बहुत ही बड़ा अलर्ट 4 दिनों के लिए। भारी बारिश का ये अलर्ट है और मौसम विभाग ने यह आने वाले दिनों के लिए बारिश की चेतावनी जारी करते हुए अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के अनुमान से ये बात सामने आई है कि अगले 4 दिन देश के लिए बेहद ही खतरनाक हो सकते हैं और मौसम विभाग के मुताबिक हवा में कम दबाव के चलते जो ये कुछ बड़ी बारिश हो सकती है जो कि मानसून के कारण होने वाली है। मौसम विभाग के अनुमान से मानसून के विदर्भ और पश्चिम के रास्ते मध्य प्रदेश तक पहुंचने की भी आशंका है इन 4 दिनों के भीतर ही। तो मौसम विभाग की बड़ी आशंका आई है और इससे के तहत 4 दिनों को बेहद ही खतरनाक बताते हुए भारत के लोगों को सावधान भी किया है। अब बात करते हैं कि किन किन इलाकों में ये भयंकर तूफान और भयंकर बारिश होने वाली है।
तो मौसम विभाग के अनुमान से 2 जुलाई को तेलंगाना, पूरी मध्य प्रदेश, विदर्भ और छत्तीसगढ़ में मूसलाधार बारिश होने वाली है। और वहीं कोंकण, गोवा, केरल, माहे और कर्नाटक के तटीय इलाकों समेत मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में भी बहुत ज्यादा बारिश हो सकती है। अनुमान के अनुसार कर्नाटक के अंदरूनी हिस्सों व तटीय हिस्सों में भी भारी बारिश हो सकती है और वहीं पूरे राजस्थान और उड़ीसा में भी जो है 2 जुलाई को अधिकतर बारिश देखने को मिल सकती है। समुद्र तटीय इलाकों में जो है 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती है और वहीं हाई टाइड का सामना करना पड़ सकता है महाराष्ट्र जैसे बड़े बड़े इलाकों को। और इसके लिए महाराष्ट्र में बड़े बड़े जो है लोगों को भी सावधान किया और साथ में मछुआरों को भी जो है तटीय इलाकों में न जाने की सलाह दिए। मछुआरों को कहा गया कि मध्य पश्चिमी और दक्षिणी पश्चिमी अरब सागर, उत्तरी दक्षिणी व मध्य बंगाल की खाड़ी के इलाकों में न जाए, क्योंकि वहां पर बेहद ही खतरनाक मानसूनी चक्रवाती हवाएं बन चुकी है, जिस कारण वहां पर भीषण बारिश चल रही है और वहां पर आप सभी के लिए बेहद ही ज्यादा खतरा होने वाला है, क्योंकि वहां पर जानलेवा बारिश चल रही है। इसी कारण मौसम विभाग ने मछुआरों को समुद्र में न जाने की भी सलाह दी है और बड़े बड़े इलाकों को जो है 2 जुलाई को बहुत ही बड़ी बारिश से सावधान रहने को कहा है। और वहीं 3 जुलाई को पूरी मध्य प्रदेश मूसलाधार में बारिश होने की आशंका बताई गई और पश्चिमी मध्य प्रदेश में भी बहुत ज़्यादा बारिश होने की आशंका बताई, क्योंकि मध्य प्रदेश में मानसून दस्तक देने जा रहा है, जिसके कारण जो है 2, 3 और 4 जुलाई को भयंकर भारी बारिश होने वाली है। और इसके अलावा मराठवाड़ा, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और पूरे राजस्थान समेत बड़े बड़े इलाकों में भी भारी बारिश की आशंका है और समुद्र तटीय इलाकों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की भी 3 जुलाई को आशंका है। और भयंकर चेतावनी के तहत कहा गया है कि 3 जुलाई भी देश के लिए बेहद ही खतरनाक हो सकता है। और इसी प्रकार 4 जुलाई को भी पश्चिमी मध्य प्रदेश, कोंकण, गोवा और पूरे राजस्थान में मूसलाधार बारिश की चेतावनी जारी कर दी है। और वहीं इसके अलावा केरल, माहे, कर्नाटक के तटीय इलाकों, वहीं पूरी मध्य प्रदेश और विदर्भ के उत्तराखंड वगैरह इलाकों में भी जो है भयंकर चेतावनी के तहत हाई अलर्ट जारी कर दिया। और वहीं पश्चिम बंगाल में ऑरेंज अलर्ट जारी करके लोगों को सावधान रहने की अपील की है। यहाँ पे प्रशासन ने भी पूरी तरह से काम करना शुरू कर दिया और कहा गया है कि 4 जुलाई बेहद ही खतरनाक दिन होने वाला है भारत के लिए, क्योंकि इस दिन भारत में पश्चिम बंगाल बेहद ही ज्यादा यहाँ पे प्रभावित इलाका होगा, जानलेवा तूफान की चपेट में आने वाला है। और इसी कारण पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र के इलाकों को सावधान रहने को कहा है 4 जुलाई के दिन, क्योंकि 4 जुलाई बेहद ही खतरनाक दिन होने वाला है भारत राज्य के लिए, भारत देश के लिए। और इसी कारण मौसम विभाग ने हाई अलर्ट के तहत सभी लोगों को 4 जुलाई को सावधान रहने को भी कहा है और प्रशासन ने भी अपील की है कि सभी लोग अपने घर में बिल्कुल सुरक्षित रहेगा 4 जुलाई को, क्योंकि महाराष्ट्र में तो भारी बारिश चल रही है और वही पश्चिम बंगाल में भी इसी प्रकार की 4 जुलाई को भारी बारिश की आशंका है।
वहीं मौसम विभाग के अनुमान से 5 जुलाई को जो है पश्चिमी मध्य प्रदेश, कोंकण, गोवा और पूरे राजस्थान में मूसलाधार बारिश हो सकती है और इसी प्रकार केरल, माहे, कर्नाटक के भी तटीय इलाकों में भारी बारिश हो सकती है 5 जुलाई को। तो इस प्रकार से ये मौसम विभाग का जो है अपडेट आया है और मौसम विभाग ने इस अपडेट के तहत जो है सभी लोगों को बहुत ही बड़ी चेतावनी के तहत सावधान किया और चेताते हुए सभी लोगों को सतर्क रहने को भी कहा है 5 जुलाई तक, क्योंकि 5 जुलाई तक देश के कुछ बड़े इलाके भयंकर तबाही के मंजर में डूबने वाले हैं। और जैसा कि आपको बताया तो महाराष्ट्र तो पूरी तरह से पानी पानी होने वाला है, क्योंकि महाराष्ट्र में तबाही ऐसी होगी जैसे बाढ़ आ रही हो महाराष्ट्र राज्य में, क्योंकि महाराष्ट्र का इलाका पूरी तरह से तबाह होने वाला है, पूरी तरह से पानी में डूबने वाला है, ऐसी आशंका मौसम विभाग ने जताई है। और जैसा कि आपको बताया तो महाराष्ट्र में भी अभी भी हाई टाइड वाला चेतावनी जारी है और महाराष्ट्र में अभी तक 25 लोगों की भयंकर तूफान के कारण, भयंकर बारिश के कारण मौत हो चुकी है। और वहीं महाराष्ट्र में अभी भी तेज बारिश के अनुमान चले। मौसम विभाग के अनुसार ये बात आई है कि सोमवार को तेज बारिश होती रही और मौसम विभाग के अनुसार मंगलवार को भी मुंबई समेत महाराष्ट्र के ज्यादातर हिस्सों में तेज बारिश होना लगभग तय है। और मौसम विभाग ने 2 जुलाई को तटीय इलाकों में बहुत ही बड़ी चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग के अनुमान से कई जगह जगह जल भराव होने की स्थिति बन चुकी है, जिस कारण बाढ़ की पूरी तरह से पूर्ण रूप से स्थिति भी बनी हुई है और प्रशासन ने सभी को सतर्क रहने को भी कहा दिया है। महाराष्ट्र में समुद्र में मछुआरों को न जाने की सलाह भी दे दी गई है और कहा गया है कि महाराष्ट्र में सभी जो मछुआरे हैं वह समुद्र से दूर ही रहे। महाराष्ट्र में भारी बारिश की वजह से जो है 13 ट्रेनें भी रद्द कर दी गई है और वहीं कुछ बड़े बड़े रेलवे ट्रैक पर भी भारी जो है जलभराव की स्थिति बन चुकी है और जिस कारण जो है बड़ी बड़ी ट्रेनें रद्द कर दी गई है महाराष्ट्र के क्षेत्रों में। महाराष्ट्र के अलावा यहाँ पर 5 जुलाई तक जो है झारखंड के लिए भी बेहद ही खतरनाक हो सकते हैं दिन, क्योंकि झारखंड में भी 4 दिन तक लगातार जोरदार बारिश हो सकती है। इसी को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया और कहा है कि भारी बारिश से जो है थम जाएगा अब झारखंड, क्योंकि झारखंड में जिस प्रकार पहले प्रचंड गर्मी चल रही थी अब वह नहीं चलेगी और अब प्रचंड जो है कुदरत का कहर होने वाला है, क्योंकि भयंकर कहर होने वाला है बारिश के रूप में कुदरत का, ऐसा अनुमान मौसम विभाग की तरफ से आया है। मौसम विभाग के अनुमान से राजधानी रांची व आसपास के इलाकों में मध्यम से मूसलाधार बारिश हो सकती है और इसको लेकर चेतावनी जारी की है। और मौसम विभाग के अनुमान से जो है यहाँ पर मानसून सक्रिय हो चुका है, जिस कारण अगले 5 दिनों तक भारी बारिश हो सकती है झारखंड राज्य में। और इसी को लेकर मौसम विभाग ने सभी को, झारखंड के लोगों को सावधान रहने की भी अपील की है। और राजस्थान में भी यहाँ पे 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की अनुमान बताया, जिसका कारण है कि बंगाल की खाड़ी में बन चुका कम दबाव का क्षेत्र, निम्न दबाव क्षेत्र, जिस कारण जो है प्रदेश के कई बड़े बड़े इलाके में हाई अलर्ट जारी हुआ है। आपको बताएं तो मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश के अजमेर, अलवर, दौसा, जयपुर, झुंझुनू समेत बड़े बड़े इलाके चपेट में हो सकते हैं भारी बारिश के। और वहीं इसके अलावा बता दें तो पश्चिमी राजस्थान और कुछ दक्षिणी राजस्थान के भी इलाके हो सकते हैं भारी बारिश की चपेट में। और इस दौरान मौसम विभाग ने यह भी बताया है कि 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं भी चल सकती है। तो इस प्रकार से ही यह है मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी आप सभी के लिए और इस जानकारी के तहत आप सभी को देश के सभी बड़े बड़े इलाकों को सावधान रहने को कहा है अगले जो दिन होने वाले हैं 4 उस दिनों में। और मौसम विभाग ने कहा है कि 5 जुलाई तक देश के बड़े बड़े इलाके भयंकर बारिश की चपेट में, भीषण बारिश की चपेट में हो सकते हैं। मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश और गुजरात के भी इलाकों में भारी चेतावनी जारी की है। आपको बताएं तो गुजरात में महाराष्ट्र जैसी आफत बन चुकी है और वहीं उत्तर प्रदेश की बात करते तो उत्तर प्रदेश में पूरी तरह से मानसून जो है 3 जुलाई को सक्रिय होने की बात कही गई है मौसम विभाग के मुताबिक। मौसम विभाग की माने तो ये कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश राज्य में भारी बारिश हो सकती है 3 और 4 जुलाई को। तो इस प्रकार से ये है मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी आप सभी के लिए और आपको बताया गया है इस रिपोर्ट के अनुसार कि किस प्रकार से रहेगा 2 जुलाई से 5 जुलाई तक मौसम और किस प्रकार से देश में एक बहुत बड़ा संकट मंडरा चुका है 2 से 5 जुलाई तक। और सभी लोगों को सरकार ने कहा है कि सभी रहिएगा सावधान 5 जुलाई तक, क्योंकि 5 जुलाई तक देश में कुदरत का भयंकर कोहरा होने वाला है जिससे भीषण तबाही भी मचने वाली। तो यही है मौसम की ताज़ा जानकारी। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक तो जरूर करिएगा, शेयर आप अवश्य करिएगा ताकि ये जो जानकारी है वह आपके भाई बहन मित्र भी प्राप्त कर ले और वह भी इस भीषण तबाही वाले मंजर से सावधान होकर अपनी जान बचा पाए। इसलिए आप इस वीडियो को शेयर अवश्य करें ताकि यह जानलेवा बारिश की जानकारी हर एक आदमी आदमी के पास पहुंच जाए और वह भी इस बारिश की जानकारी प्राप्त करने के बाद में इस भयंकर बारिश से सावधान हो पाए। इसलिए आप शेयर करिए, लाइक करिए और साथ ही में चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि आपको एक आज से भी आगे जानकारी सबसे पहले देखने को मिल जाए। तो इस वीडियो में बस नहीं था। आप सभी भाइयों बहनों मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।